ये तो हर कोई जानता है कि कोई भी बड़ा रहस्य गहरे राज और साजिशों से मिलकर बना होता है। इसी तरह हमारे प्राचीन पुरखों द्वारा बनाए गए कई स्मारकों में भी कमाल के राज छिपे हुए हैं। मशहूर मॉन्यूमेंट्स में छुपी हुई खुफिया गुफाओं से लेकर ऐसा प्राचीन मेगा पिरामिड जिसे अब तक कोई नहीं ढूंढ पाया। आइए अपने औजार और किट उठाइए और चलिए हमारे साथ एक ऐसी दिलचस्प यात्रा पर जहाँ आपको प्राचीन आर्किटेक्चर से जुड़े हुए कुछ रहस्य देखने को मिलेंगे। स्फिंक्स तले दबा रहस्य। गीजा का महान स्फिंक्स पिछले 4000 सालों से भी ज्यादा समय से दुनिया भर के आर्किटेक्ट्स और इतिहासकारों की दिलचस्पी का केंद्र है, जहाँ हम आम लोग इस बड़ी सी स्टैचू का बाहरी रंग रूप देखकर मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। वहीं एक्सपर्ट आर्कियोलॉजिस्ट इस संभावना की पड़ताल में जुटे हैं, शायद इसके नीचे सुरंगों का एक बड़ा सा नेटवर्क छिपा हो। ज्यादातर लोगों की नजर इस पर नहीं पड़ती, लेकिन गौर से देखने पर स्फिंक्स की पूंछ के पास एक छोटा सा सुराख नजर आता है। कुछ लोगों का कहना है कि छेद स्फिंक्स के नीचे दबी गुफाओं और सुरंगों के नेटवर्क तक जाने का एक गुप्त रास्ता है। इसके अलावा मूर्ति के पास और भी कई गड्ढे और सुराख देखे जा सकते हैं, जिनमें से ज्यादातर आगे जाकर बंद हो जाते हैं। इनमें से कई सुराख खजाने की खोज में निकले लुटेरों द्वारा मूर्ति बनाए जाने के काफी जमाने के बाद में खोदे गए थे। सच जो भी हो, पर स्फिंक्स के नीचे दबी चीजों को लेकर आज भी तरह तरह के दावे किए जाते हैं। लोक कथाओं की माने तो स्फिंक्स के नीचे एक गुप्त सुरंग मौजूद है, जिससे होते हुए हॉल ऑफ रिकॉर्ड्स तक पहुंचा जा सकता है। एक ऐसी प्राचीन लाइब्रेरी जहां मैथ्स और मेडिकल साइंस से जुड़ी बेशकीमती नॉलेज का भंडार छिपा हुआ, जिससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि उस जमाने के मिस्रवासी कितने ज्यादा विकसित और उन्नत हुआ करते थे। हालांकि ऐसी किसी जगह के मौजूद होने के कोई भी पुख्ता सबूत अब तक सामने नहीं आए। इस थ्योरी को नकारने वालों का कहना है कि स्टैचू के नीचे लाइब्रेरी बनाने में जरा भी लॉजिक नहीं है, क्योंकि बारिश के दिनों में वहां पानी भर जाता रहा होगा। यानी अब तक साफ तौर पर पता नहीं चल पाया कि वहां नीचे क्या मौजूद हो सकता है। हो सकता है वहां पर प्राचीन मिस्र की सभ्यता से जुड़े कुछ गहरे राज अभी उजागर किए जाने का इंतजार कर रहा हूँ। सफेद पिरामिड। पिरामिड शब्द सुनते ही आपके मन में मिस्र में स्थित मशहूर पिरामिड का ख्याल आता होगा, लेकिन अगर मैं कहूँ कि शायद चाइना वालों ने भी कई विशाल पिरामिड्स को दुनिया से छिपा रखा है, तो बीसवीं सदी में पश्चिमी देशों के चीन की यात्रा पर जाने वाले कई लोगों ने शियान शहर के ठीक बाहर एक बहुत बड़ा सफेद पिरामिड देखने की बात कही थी। पिरामिड देखने का पहला दावा सामने आया साल 1912 में, जब अमेरिकी ट्रैवल एजेंट फ्रेड शेडर ने लिखा कि एक बौद्ध भिक्षु के साथ टहलते वक्त उन्होंने इस पिरामिड को देखा था। भिक्षु ने फ्रेड को बताया कि पिरामिड कम से कम तीन हजार साल पुराना है, उसकी ऊंचाई हजार फीट है, जो उसे गीजा के महान पिरामिड के मुकाबले दोगुने साइज का बनाता है। इस पिरामिड को देखे जाने का दूसरा और तीसरा दावा अमेरिकी सेना के पायलट द्वारा साल उन्नीस सौ पैंतालीस और सैंतालीस में किया गया। दोनों ही पायलट्स ने बड़े बड़े साइज के एक सफेद पिरामिड देखने की बात की, जिसके टॉप पर एक बड़ा सा चमचमाता हुआ नगीना लगा हुआ था। इसके बाद जल्दी ही पश्चिमी अखबारों ने इस तथाकथित पिरामिड की एक तस्वीर भी छाप दी, लेकिन साफ जाहिर था मामले में कुछ तो गड़बड़ थी। पता चला कि इस तस्वीर में नजर आ रहा पिरामिड असल में माउलिंग का मकबरा, जो कि वाकई शियान इलाके में स्थित है, लेकिन ये उन दावों में बताए गए सफेद और टॉप पर बड़े नगीने वाले पिरामिड जैसा तो बिल्कुल भी नहीं था। और तो और तस्वीर वाला पिरामिड साइज में एक सौ पचपन फीट से भी कम है। ऐसे तरह के विरोधी दावों के चलते अब बहुत से लोगों को लगने लगा है कि पिरामिड के इन दावों को सचमुच में कोई रहस्य छिपा हुआ है। इंटरनेट पर कुछ लोग दावा करते हैं कि चाइनीज गवर्नमेंट ने शियान के आसपास स्थित कम से कम चालीस विशालकाय पिरामिड को छिपा रखा है, जिन्हें नजरों से बचाने के लिए उनके ऊपर मिट्टी, घास और पेड़ लगा दिए हैं। हो सकता है कि ये दावा सच हो और शायद इसीलिए वो सफ़ेद पिरामिड काफ़ी समय से किसी को नजर नहीं आया है, क्योंकि वो मिट्टी में दबकर एक टीले के रूप में तब्दील हो चुका है। इस बात की ज़्यादा संभावना है कि वो चमचमाता पिरामिड महज नज़रों पर एक धोखा होगा और लोगों ने सूरज की चमक को पिरामिड के टॉप पर लगा हुआ चमचमाता नगीना समझ लिया होगा। फिर भी सवाल तो बनता है कि इन पिरामिड्स को आखिर छिपाया क्यों गया। कुछ स्कॉलर्स का कहना है कि ये महज उन मकबरों में दफन लोगों को सम्मान देने का एक तरीका है ताकि लोग इन मकबरों में फालतू की खोजबीन ना करें। वहीं कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज पसंद करने वाले लोगों का मानना है कि इन पिरामिड्स के नीचे कुछ गहरे राज छिपे हुए हैं जिन्हें चाइनीज सरकार दुनिया के सामने नहीं लाना चाहती। भविष्य में इन पिरामिड्स की पुरातत्विक खुदाई कराए जाने की उम्मीद ना के बराबर है। सो बड़ा सा चमचमाता सफेद पिरामिड और उसके सिर पर लगा विशाल नगीना फिलहाल के लिए एक राज ही रहेगा। अगर चाइना में विशालकाय पिरामिड मौजूद होने के बाद से आपको हैरानी नहीं हुई तो शायद अंटार्कटिक वाले के बारे में ज़रूर हो जाएगी। सितंबर 2016 में यह अजीब सी तस्वीर इंटरनेट पर सामने आई जिसमें अंटार्कटिक में स्थित एक बर्फ में आधा दफन एक बड़ा सा पिरामिड नजर आ रहा था। 4000 फीट से ज़्यादा ऊंचाई वाले इस पोलर पिरामिड को बहुत से लोगों ने अंटार्कटिक की एक प्राचीन सभ्यता का अवशेष बताया जो हम में से कहीं ज़्यादा उन्नत हुआ करती थी। लेकिन ऐसी चीज़ों में दिलचस्पी रखने वालों के लिए बुरी खबर है क्योंकि वैज्ञानिकों के मुताबिक ये कोई पिरामिड नहीं बल्कि एक मामूली सी पहाड़ी है जिसने संयोगवश इंसानों द्वारा बनाए गए किसी पिरामिड की शक्ल ले ली। पहाड़ी के इस शेप के लिए बर्फ के जमने और पिघलने से होने वाले अपरदन जिम्मेदार हो सकते हैं। चट्टान में मौजूद दरारों में पानी भर जाता है, बार बार जमता है, पिघलता है, उससे पड़ने वाले दबाव से चट्टान के बड़े बड़े टुकड़े टूटकर अलग हो सकते हैं। पुराना टुकड़ा गिरने के बाद सामने आने वाला नया सरफेस एकदम चिकना और सपाट होता है और इस तरह से पहाड़ियां अक्सर पिरामिड से दिखने लगती हैं। सो बर्फ में दबी किसी प्राचीन सभ्यता की बात कितनी भी दिलचस्प हो, पर फिलहाल के लिए हकीकत यह है कि दुनिया के इस इलाके में कुदरती सबसे बड़ी आर्किटेक्ट और इंजीनियर है। जॉर्जिया गाइडस्टोन। अमेरिका का स्टोनहेंज कहा जाने वाला जॉर्जिया गाइडस्टोन कोई प्राचीन स्मारक तो नहीं है, पर यह दिलचस्पी के मामले में उनसे कम भी नहीं है। उन्नीस सौ नवासी में रॉबर्ट क्रिश्चियन का फर्जी नाम इस्तेमाल कर रहा एक रहस्यमय शख्स जॉर्जिया में स्थित एल्बर्टन सिटी ग्रेनाइट कंपनी के स्टोर में जा पहुंचा। रॉबर्ट के पास अजीब से दिखने वाले एक स्मारक का छोटा सा मॉडल था और साथ में दस पन्नों की बुकलेट भी थी। बुकलेट में स्मारक बनने से जुड़े हुए विस्तृत निर्देश लिखे हुए थे, जिनमें से एक था स्मारक को रूट 77 पर एल्बर्टन शहर से 9 मील दूर बनाया जाना। 22 मार्च 1980 को पूरी तरह से बनकर तैयार होने के बाद ये स्मारक पहली बार दुनिया के सामने आया। पत्थरों के बड़े बड़े स्लैब से बने इस स्मारक पर इंग्लिश, चाइनीज और मिस्र की प्राचीन चित्र भाषा समेत आठ अलग अलग भाषाओं में पहेलियों जैसे कुछ निर्देश लिखे हुए थे। ये लिखावट दुनिया पर आने वाली प्रलय के बाद बसने वाली नई दुनिया से जुड़े हुए कुछ निर्देश बताए गए, जिनमें से एक है कि उस नई दुनिया में सभी को मिलाकर दुनिया की कुल आबादी 50 करोड़ से कम रखने की कड़ी प्रतिज्ञा करनी होगी। लेकिन इस कहानी का सबसे अजीब और गरीब पहलू इन पत्थरों पर उकेरी गई लिखावट नहीं थी। जुलाई 2022 में एक रहस्यमय आकृति ने इस स्मारक को तहस नहस कर दिया। खड़ा किए जाने के पूरे 40 साल के बाद इस घटना से जुड़ा एक सबूत भी है। विस्फोट से ठीक पहले ली गई फुटेज में नजर आने वाली इधर उधर भागती हुई काले रंग की एक अजीब सी आकृति। इस स्मारक में तो कुछ भी ज्यादा ही पहेलियां जुट रही हैं मेरे भाई, इसलिए मुझे जरा भी उम्मीद नहीं है कि इसे कभी फिर से बनाया जाएगा। लेकिन अगर ऐसा किया जाता है तो इस बार पत्थर पर एक ग्यारहवां निर्देश भी लिख देना सही होगा, और वो ये कि कृपया इस बार स्मारक की धज्जियां ना उड़ाई जाएं।
प्राचीन काल के एस्ट्रोनॉट। अगर आप इंसानों की मून पर लैंडिंग को झूठा बताने वालों में से नहीं है तो आपको इस बात पर पूरा यकीन करना होगा कि इंसानों ने अंतरिक्ष की पहली यात्रा 60 के दशक में की थी। लेकिन अगर मैं कहूँ मध्यकालीन युग की इस इमारत पर कुछ ऐसी आकृतियाँ बनी हुई हैं जो इस बात के गलत होने की तरफ इशारा करती हैं, तो स्पेन में स्थित सलामानका कैथेड्रल आपस में जुड़े दो चर्चों से बना हुआ, जिनमें से एक बारहवीं सदी और दूसरा सोलहवीं सदी में बनाया गया था। वैसे तो इस इमारत की दीवारों पर बहुत सी दिलचस्प नक्काशियां मौजूद हैं, पर उनमें से एक नक्काशी ऐसी है जो बाकियों से बिल्कुल अलग है। स्पेस सूट पहना हुआ एक एस्ट्रोनॉट। जी हाँ, आपने सही सुना। लेकिन अगर ये कैथेड्रल सोलहवीं सदी में बनकर तैयार हुआ था तो क्या उस जमाने में एस्ट्रोनॉट भी होते थे? इससे पहले कि आपके दिमाग में मध्यकालीन एस्ट्रोनॉट्स या एलियन आर्किटेक्ट जैसी बेतुकी बातें आने लगे, जरा गौर से देखते हैं और पता लगाते हैं आखिर सच क्या है। ये सच है कि सलामानका कैथेड्रल वाले हिस्से का काम सोलहवीं सदी में शुरू हुआ, लेकिन इमारत की ओरिजिनली नक्काशी एस्ट्रोनॉट जैसी कोई चीज मौजूद नहीं थी। हमें कैसे पता? ऐसे ही साल उन्नीस सौ बानवे में चर्च पुरानी हो रही इमारत के जीर्णोद्धार का प्रोजेक्ट शुरू हुआ। प्रोजेक्ट के तहत बिल्डिंग की नक्काशी में कुछ ऐसे चित्र जोड़े गए जो कि आज की मॉडर्न दुनिया का प्रतीक बन सकें। वो एस्ट्रोनॉट और आइसक्रीम खाते हुए राक्षस जैसे चित्र उसी प्रोजेक्ट के दौरान बनाए गए। हम इंसानों द्वारा अंतरिक्ष में अभी भी बहुत कुछ खोजा जाना बाकी है, इसलिए सोचकर अच्छा लगता है कि ये एस्ट्रोनॉट आने वाले कई सदियों तक स्पेस ट्रेवल के गौरवशाली इतिहास की गवाही देते रहेंगे। भाई मकान हो गए गुम। पहली नजर में वेस्टरस्ट्रॉट, जो कि एम्स्टर्डम के जॉर्डन इलाके में स्थित है, किसी भी दूसरी नॉर्मल सड़क जैसा लगता है, लेकिन गौर से देखने पर आप पाएंगे कि जरूरी ये नहीं है कि यहाँ रहने वाले लोग अपने पड़ोसियों से अच्छा व्यवहार रखते हो। अगर आप गिद्ध जैसी निगाह रखते हैं तो 54 वेस्टरस्ट्रॉट से आगे बढ़ते ही आप पाएंगे कि उसके बाद सीधे मकान नंबर 70 आ जाता है। क्या कहा? चौवन के बाद सीधा 70? तो बीच वाले मकान आखिर कहाँ गए? क्या किसी ने उन्हें मोहल्ले से बाहर निकाल दिया? वेल, हकीकत यह है कि ये बीच के मकान ठीक वहीं पर मौजूद है। आपको बस जरा गौर से देखना होगा। नंबर 54 और 70 के बीच स्थित इस 4 इंच की दरार में देखने पर आप सात छोटे छोटे मकान पाएंगे जो एक दूसरे के ऊपर रखे हुए हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कोई मकान किराए पर लेना हो तो कितना खर्चा आएगा। बताने की जरूरत नहीं है कि इन मकानों में कोई भी नहीं रहता, तो फिर उनको वहां पर रखा क्यों गया? असल में चौवन नंबर के बगल से एक गली पीछे स्थित आंगन को जाती थी, जिसके इर्द गिर्द के बीच वाले मकान स्थित थे। इन मकानों तक जाने का इकलौता रास्ता चौवन नंबर से लगकर जाने वाली गली थी, जिसे आगे चलकर किसी नए निर्माण कार्य के चलते हमेशा के लिए ब्लॉक कर दिया गया। बाद में उन छोटे छोटे मकानों को तोड़कर एक बड़ी सी बिल्डिंग बना दी गई, जिसके बाद गायब हो चुके मकानों की याद बचाए रखने के लिए उनके छोटे वर्जन को चौवन और सत्तर नंबर के बीच में फिट कर दिया गया। कहते हैं कि मकान घर नहीं होता, लेकिन इन छोटे छोटे मकानों ने वेस्टरस्ट्रॉट स्ट्रीट के इतिहास को हमेशा के लिए अपना घर बना लिया है। अनुष्ठान के लिए कुआं। पुर्तगाल के तटीय पहाड़ियों की गोद में स्थित क्विंटा डा रीगलेरा नामक इस महल को गॉथिक आर्किटेक्चर स्टाइल के दुनिया के सबसे खूबसूरत नायाब नमूनों में से एक माना जाता है। लेकिन इस महल को रहस्यमय बनाने वाली चीज उसकी बुनियाद के नीचे दबी हुई है। महल के लॉन में दो अजीब से कुएं स्थित हैं और हैरत की बात यह है कि उन्हें कभी पानी के लिए इस्तेमाल नहीं किया गया। ऊपर से देखने में कुएं दो उल्टी मीनारों जैसे लगते हैं, जिसकी तांत्रिक चिन्हों से ढकी हुई सीढ़ियों को पार करते हुए नीचे गहराई तक उतरा जाता था। लेकिन कोई इतनी गहराई में आखिर जाएगा क्यों? वेल, जवाब आपको और हैरत में डाल देगा। असल में इन कुओं को इतिहास के सबसे मशहूर खुफिया नाइट्स टेम्पलर द्वारा अपने नए सदस्यों को समूह में शामिल करते वक्त किए जाने वाले अनुष्ठानों के लिए यूज किया जाता था। ये महल 1904-1910 के बीच एंटोनियो मोंटीरो नामक एक शख्स द्वारा बनवाया गया था, जिसको नाइट्स टेम्पलर में हद से ज़्यादा दिलचस्पी रखते थे। नाइट्स टेम्पलर कट्टर कैथोलिक ईसाइयों की बनी एक हथियारबंद सेना थी, जिसकी शुरुआत बारहवीं सदी में हुई थी, लेकिन ज़्यादातर इतिहासकारों का मानना है कि ये सेना आज से करीब 700 साल पहले पूरी तरह भंग कर दी गई, लेकिन समय समय पर लोग इस सेना को फिर से खड़ी करने का प्रयास करते रहे और शायद एंटोनियो भी उसमें से एक रहे होंगे। स्थानीय इतिहास की जानकारी रखने वालों की माने तो टेम्पलर में शामिल होने वाले नए रंगरूटों को अपनी आंख पर पट्टी बांधकर कुएँ की नौ मंजिला गहराई में उतरने के बाद एक घुप अंधेरी भूल भुलैया में अपना रास्ता तलाश करना पड़ता था। रास्ता ढूंढकर भूल भुलैया से बाहर आने में सफल होने वाले रंगरूटों को इसके बाद औपचारिक रूप से समूह में शामिल कर लिया जाता था। माना कि अब इस कुएँ में टेम्पलर से जुड़ा कोई ऐसा अनुष्ठान नहीं किया जाता, लेकिन टेम्पलर्स की बहादुरी के किस्से और उनसे जुड़े हुए रहस्य हमेशा लोगों में दिलचस्पी का कारण रहे हैं। प्रेघामा कैसल, माना कि हॉगवर्ट्स, माइनास तीर्थ और रेड कीप जैसे रहस्यमयी और जादुई से दिखने वाले किले महल किस्से कहानियों में होते हैं, पर असल दुनिया में कुछ ऐसे किले मौजूद हैं जो उनसे बहुत मेल खाते हैं। दक्षिणी स्लोवीनिया में स्थित 400 फीट ऊंची सीधी खड़ी चट्टान में बसे प्रेघामा कैसल में भी कुछ ऐसा राज छिपा हुआ जो कि सिर्फ किस्से कहानियों में संभव लगता है, जो कि किले के नीचे मौजूद ग्रुप सुरंगों के एक बड़े से नेटवर्क तक जाने का रास्ता है। कुल नौ मील लंबाई वाली कुदरती गुफाओं से होकर गुजरने वाली ये सुरंगें किले में रहने वालों को अंदर बाहर जाने का एक खुफिया रास्ता मुहैया कराती थी। ये सुरंगें ऊपर पहाड़ की चोटी पर जाकर निकलती हैं, जिसकी मदद से किले के निवासी बिना किसी नजर में आए पास स्थित बाजार से जरूरत का सामान इकट्ठा कर लेते थे। लेकिन उन लोगों को इतना छिपने छिपने की आखिर क्या जरूरत थी? असल में ये किला और इसकी सुरंगें एरेस्मस वॉन ल्यूग नामक एक बागी का घर होती थी, जो एक तरह का लोकल रॉबिनहुड हुआ करता था। उसने साल चौदह सौ तिरासी में वियना के दरबार में अपने विरोधी की हत्या करने के बाद वहां से भागकर इन्हीं गुफाओं में शरण ली थी। राजा की सेना द्वारा किले को चारों तरफ से घेर लिए जाने के बावजूद एरेस्मस ने कभी आत्मसमर्पण नहीं किया, क्योंकि सुरंगों वाले गुप्त रास्ते की मदद से जरूरत का सभी सामान आसानी से किले के अंदर आ जाता था। लेकिन आखिरकार इस बहादुर बागी का अंत आ गया जब उसने एक साथी से गद्दारी करते हुए उसे तोप के गोले से किले के बाहर उड़ा दिया। मुझे नहीं पता इस कहानी में कितनी हकीकत है, पर भले ही आज एरेस्मस इन गुफाओं में ना रहते हों, लेकिन उनसे जुड़ी किंवदंतियां और उनके किले की ये गुप्त सुरंगें हमेशा के लिए मौजूद रहेंगी। पूमा पुनकू पश्चिमी बोलिविया में स्थित पूमा पुनकू खंडर हो चुके प्राचीन मंदिरों का एक ऐसा समूह है जिसने इतिहासकारों को आज भी परेशान कर रखा है। पत्थर के बनी इन इमारतों का निर्माण साल 536 ईस्वी में तीवानाकू नामक सभ्यता के लोगों द्वारा कराया गया, लेकिन पत्थरों पर कुछ ऐसी डिटेल्स भी नजर आती हैं जो इन इमारतों की उत्पत्ति की इस थ्योरी पर सवाल खड़ा करती हैं। इस जगह से जुड़ी हुई सबसे अजीब बात यह है कि अब तक उजागर हुए सबूतों के मुताबिक इन इमारतों को महज पत्थर के बेहद मामूली औजारों का इस्तेमाल करते हुए बनाया गया था, लेकिन इन खंडरों में कुछ ऐसे पत्थर मौजूद हैं जिनके एकदम सीधे किनारों और परफेक्ट गोल शेप के सुराग देखकर लगता है मानो उन्हें किसी मशीन के जरिए इतना परफेक्टली तराशा गया हो कि इतना हो ही नहीं सकता। ये सब पेचीदा कारीगरी एक ऐसी सभ्यता के लोगों द्वारा की गई थी जिनके बारे में माना जाता है कि उन्हें लिखना पढ़ना नहीं आता और ना ही उन्हें पहिए का इस्तेमाल करना आता था। सो जाहिर है इन कलाकृतियों और उन्हें बनाने वाली सभ्यता की हमारी थ्योरीज में कुछ तो गड़बड़ है। एक तबका कहता है कि ये खंडर हमारी आज की सभ्यता से कहीं ज्यादा उन्नत एक सभ्यता के अवशेष हैं, जिसके बारे में इतिहासकारों को अभी कुछ भी नहीं पता। वहीं कुछ लोग यहाँ तक दावा करते हैं कि इन्हें प्राचीन काल में धरती पर आए एलियंस द्वारा बनाया गया था, लेकिन कुछ अजीब से दिखने वाले पत्थरों के सिवा यहाँ से अब तक कुछ भी ऐसा सबूत बरामद नहीं हुआ जो कि एलियंस की मौजूदगी की तरफ इशारा करता हो। जहाँ तक मेरा ख्याल है, शायद हम अपने इन प्राचीन पुरखों की काबिलियत की हकीकत से बहुत ही कम मानकर चल रहे हैं। अब लगता है कि शायद इस जगह को सच में एक दिन समय ही उजागर करेगा। स्वर्ग की सीढ़ी। साल अठारह सौ तिहत्तर में सेंटा फे न्यू मैक्सिको में द सिस्टर्स ऑफ लॉरेटो नाम से जाना जाने वाले कैथोलिक ननों का एक समूह अपने लिए एक छोटा सा चर्च बनवा रहा था। कहानी के मुताबिक सिस्टर्स को भजन गाने वाली बालकनी तक जाने के लिए एक ऐसी सीढ़ी बनवाने में दिक्कत हो रही थी जो चर्च के छोटे साइज में फिट हो सके। समस्या से निपटने के लिए उन्होंने ईश्वर से प्रार्थना करनी शुरू कर दी, जिसके बाद एक रहस्यमय आदमी प्रकट हुआ और एकदम एकांत में काम करने के लिए सभी को बाहर निकालकर चर्च का दरवाजा अंदर से बंद कर लिया। करीब छह महीने के बाद उस आदमी का कहीं आता पता नहीं था, लेकिन वो अपने पीछे चर्च में एक बहुत ही सुंदर और अनोखी से दिखने वाली सीढ़ी छोड़ गया। लेकिन इस सीढ़ी में ऐसी क्या अजीब बात थी? पहली चीज के बेहद सुंदर हैंड रेलिंग से सजी हुई ये गोलाकार सीढ़ी पूरे दो चक्कर घूमी हुई थी। खुद के सपोर्ट पर टिके हुए किसी स्ट्रक्चर में ऐसा डिजाइन बनाना कोई छोटी बात नहीं होती, वो भी आज के आधुनिक डिजाइनिंग सॉफ्टवेयर की मदद लिए बना। इस सीढ़ी में बीच वाला वो खंबा नहीं था जो कि ज्यादातर गोलाकार सीढ़ियों में पाया जाता है, जिसके चलते कुछ लोगों का कहना है कि ये सीढ़ी दैवीय हस्तक्षेप से टिकी हुई है। भैया, ज्यादातर इतिहासकार और आर्किटेक्ट्स तो मानते हैं कि सीढ़ी अपने आप में वाकई में एक अजूबा है, पर वो इसमें किसी अलौकिक या रहस्यमय शक्ति का हाथ होने की बात इनकार करते हैं। उनके मुताबिक सीढ़ी के बाहरी और अंदरूनी हिस्से में लगी घुमावदार लकड़ी स्ट्रक्चर को सहारा देती है, वहीं अंदर वाली घुमावदार रेलिंग बीच वाले खंभे की तरह काम करते हुए स्ट्रक्चर का सारा बोझ उठाती है। यानी सिस्टर्स ऑफ लॉरेटो की ये सीढ़ियां अपने आप में अनोखी तो हैं, लेकिन इतनी नहीं कि उन्हें अलौकिक सा बता दिया जाए। हाँ, एक रहस्य जरूर बना रहेगा और वो ये कि इस सीढ़ी को बनाने वाला शख्स आखिर कौन था। एक और जहां कुछ लोग लॉरेटो चैपल की सीढ़ी को जन्नत की सीढ़ी बताते हैं, वहीं दुनिया में कुछ ऐसी अजीबोगरीब सीढ़ियां हैं जो कुछ लोगों के मुताबिक जन्नत की नहीं बल्कि सीधे जहन्नुम तक जाने का रास्ता हो सकती हैं। जंगलों और बियाबानों जैसी जगहों में स्थित कहीं ना जाने वाली इन सीढ़ियों की अजीब सी तस्वीरों को पूरा का पूरा इंटरनेट भर देता है। ऐसी ज़्यादातर तस्वीरों के साथ जादू टोना करने वाली डायनो या दूसरी दुनिया में जाने वाले दरवाजों से जुड़ी एक बैक स्टोरी भी होती है जो बताने की जरूरत नहीं कि ज़्यादातर मनगढ़ंत होती है, लेकिन ऐसी ज़्यादातर सीढ़ियों की लोकेशन के पीछे कोई ना कोई लॉजिकल कारण जरूर होता है। उदाहरण के लिए सीढ़ी ग्लूस्टरशायर इंग्लैंड के डीन फॉरेस्ट में बनी एक स्कल्पचर ट्रेल का हिस्सा है जिसे द ऑब्जर्वेटरी कहा जाता है। ये सीढ़ी भारत में पाई जाने वाली पुरानी वेश्यालयों के डिजाइन पर आधारित है जिन्हें जंतर मंतर कहा जाता था। सो भले ही इंटरनेट की जनता आपको कोई ऐसी सीढ़ी देखती सपट भागने की कितनी भी सलाह क्यों ना दे, सच तो यह है कि इन सीढ़ियों पर चढ़ने पर आपको तारों के थोड़ा बेहतर नज़ारे देखने के अलावा कुछ भी नहीं मिलने वाला। वेतुवन कोयल मंदिर। वैसे तो भारत में 20 लाख से ज्यादा हिंदू मंदिर स्थित हैं, लेकिन वेतुवन कोयल नाम के मंदिर की उत्पत्ति से जुड़े रहस्य इस मंदिर को बाकियों से काफी अलग और खास बनाते हैं। दक्षिण भारतीय राज्य तमिलनाडु में स्थित वेतुवन कोयल मंदिर को आठवीं सदी में बनाया गया था, लेकिन मंदिर के ढांचे पर मौजूद पत्थर की बेहद जटिल और बारीक नक्काशी से बाकी मंदिरों से अलग बनाती है। पच्चीस फुट ऊंची एक ठोस चट्टान में तराशी गई इस शानदार मंदिर की सबसे रहस्यमयी बात यह है कि इसका निर्माण कार्य पूरा होने से पहले अचानक से बीचों बीच में रोक दिया गया। जहां ढांचे के ऊपरी हिस्सों में हिंदू देवी देवताओं की बेहद बारीकी से नक्काशी की गई है, वहीं निचला हिस्सा एकदम सादा और अधूरा सा नजर आता है। लेकिन क्यों? इतिहासकारों ने गौर किया कि भारत में स्थित एक दूसरा मंदिर वेतुवन कोयल में हूबहू मेल खाता है। वेतुवन कोयल से पूरे 800 मील दूर स्थित होने के बावजूद कैलाश मंदिर और वेतुवन में बहुत सी समान बातें हैं। दोनों मंदिरों का निर्माण आठवीं सदी में हुआ था और दोनों के दोनों ही देवों के देव माने जाने वाले भगवान शिव को समर्पित हैं। जहाँ वेतुवन कोयल की ऊंचाई 25 फीट है, वहीं कैलाश मंदिर उसके दोगुने से भी ज्यादा 60 फीट ऊंचा है। साइज में इतना ज्यादा फर्क होने के कारण कुछ इतिहासकार कहते हैं कि वेतुवन कोयल कैलाशनाथ मंदिर का एक छोटे से स्केल का मॉडल है। ठीक जैसे आज के आर्किटेक्ट असल बिल्डिंग बनाने से पहले उसके मॉडल तैयार करके देखते हैं ताकि वे समझ सकें कि प्रोजेक्ट में कौन कौन सी अड़चनें आ सकती हैं। लेकिन स्थानीय लोक कथाओं की माने तो मामला एकदम अलग हो जाता है। कहा जाता है कि बाप बेटे की जोड़ी के बीच दुनिया का सबसे सुंदर और शानदार मंदिर बनाने की होड़ लगी हुई थी। कहानी के अंत में पास में स्थित मुरुगन मंदिर की स्थापना करने वाला बेटा अपने बाप को कछुए सा धीमा कहते हुए मजाक उड़ाने लगा। बाप को इस बात से इतना गुस्सा आया कि उसने बेटे का जीवन वहीं खड़े खड़े समाप्त कर दिया। बाद में जब बाप को होश आया तो उसने अपने किए पर बहुत ही पछतावा किया और पश्चाताप के लिए उसने मंदिर को पूरा किए बगैर छोड़ दिया। कहते हैं कि बाप बेटे के इस किस्से के चलते ही मंदिर को वेतुवन कोयल कहा जाता है। नाम तो काफी धांसू है, देखो कहीं कोई रॉक बैंड वाला उसको चुरा ना ले। मेरे पूछे तो मुझे उस छोटे स्केल के मॉडल वाली थ्योरी ज्यादा सही लगती है जो दिखाती है कि उस जमाने में भी आर्किटेक्ट्स अपने प्रोजेक्ट को कितना सीरियसली लेते थे। राष्ट्रपतियों का खुफिया chamber. Pennington County South Dakota में स्थित है दुनिया भर में मशहूर स्मारक माउंट रशमोर, जिसे हर साल 20 लाख से भी ज्यादा टूरिस्ट देखने के लिए आते हैं। लेकिन इतना ज्यादा लोकप्रिय होने के बावजूद बहुत कम लोग जानते होंगे कि राष्ट्रपतियों के चेहरों के पीछे गहरा राज छिपा हुआ है। अब्राहम लिंकन की खोपड़ी के पीछे 18 फीट का एक दरवाजा छिपा हुआ है जो पहाड़ी की गहराई में बनी एक गुप्त गुफा तक लेकर जाता है। और अजीब बात यह है कि दरवाजा देखने में अधूरा लगता है, मानो उसका काम बीच में रोक दिया गया हो। इस गुप्त चैम्बर के बारे में कुछ और भी पता लगाना काफी मुश्किल है क्योंकि बड़े बड़े अधिकारी भी वहां पर जाने के लिए पाबंदी करते हैं। हाँ, हमें इसके इतिहास के बारे में जरूर पता है। माउंट रशमोर स्मारक का काम सन 1927 में शुरू होकर 1941 में पूरा हो गया, लेकिन इसमें खुफिया चैम्बर बनाने की बात साल उन्नीस सौ उनतीस में प्रोजेक्ट के मुख्य शिल्पकार गुटुजन बगलम ने सन 1938 में सुझाई। हॉल ऑफ रिकॉर्ड्स कहे जाने वाले इस चैम्बर को एक बड़ी सी टाइम कैप्सूल की तरह बनाया जा रहा था, जिसमें डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस जैसे अमेरिकी इतिहास से जुड़े कुछ नए बेशकीमती दस्तावेजों को रखा जाना था। लेकिन साल 1941 में जब अमेरिका द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल हो गया तो इस महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट को रोक दिया गया, जो फिर कभी पूरा नहीं हो पाया। कहा जाता है कि आज गुडजन का एक जीवनी और बिल ऑफ राइट्स और डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस जैसे कागजात की कुछ कॉपीज एक डब्बे में बंद दरवाजे के पीछे जमीन पर यादगार के तौर पर आज भी रखी हुई हैं। पर कौन जाने वहां अंदर कौन सी चीज मंडरा रही है, आपको नहीं पता। लेकिन ये जगह सीक्रेट सोसाइटीज की मीटिंग के लिए मुझे एकदम परफेक्ट लग रही है। पर अफसोस कि इसका पूरा सच हम आम लोगों तक कभी भी पहुंच ही नहीं पाएगा। हवा में तैरता खंबा। भारत सुंदरता और आध्यात्मिकता से भरपूर एक देश है, जहाँ की हवा में एक जादू है और देश का ऐतिहासिक आर्किटेक्चर भी इस जादू से अछूता नहीं है। आंध्र प्रदेश में स्थित लेपाक्षी मंदिर सोलहवीं सदी का एक मंदिर है जो खूबसूरत नक्काशी वाले सत्तर खंभों से घिरा हुआ है। पर उन सत्तर खंभों में एक बेहद रहस्यमय है क्योंकि वो जमीन से ऊपर हवा में तैर रहा है।
दुनिया भर में द हैंगिंग पिलर नाम से मशहूर ये खंभा सिर्फ मंदिर की छत से जुड़ा हुआ लगता है और जमीन से हल्का सा ऊपर उठा हुआ है। मंदिर देखने वाले अद्भुत श्रद्धालु इसे खूब टेस्ट करते हैं और कमाल के इफेक्ट वाली फोटो खिंचवाकर खुशी खुशी घर वापस जाते हैं। ये भी हो सकता है कि मंदिर की छत अपने आप में काफी मजबूत हो और किसी खास कंक्रीट की मदद से जोड़ा गया खंभा छत के सहारे लटक रहा हो, लेकिन तेज निगाह वाले विजिटर्स ने एक चीज नोटिस की जो शायद इसका और भी लॉजिकल एक्सप्लेनेशन हो सकती है। और से देखने पर आप पाएंगे खंभे का एक छोटा सा हिस्सा भी जमीन से जुड़ा हुआ जो पूरे कस्बे का भार सहन करता है। कुछ स्थानीय लोग दावा करते हैं कि 1900 के दशक में एक ब्रिटिश इंजीनियर ने इस खंभे की मजबूती का राज जानने के लिए उस जगह को खिसकाने की कोशिश की, जिस दौरान खंभा जगह से खिसक गया और उसका सिर्फ कुछ ही हिस्सा जमीन से छूता रहा। लेकिन बहुत से लोग इस दावे को नकारते हैं, यानी ये राज अभी भी बना हुआ है कि लेपाक्षी मंदिर के खंभों को हवा में लटकता हुआ क्यों बनाया गया था और क्या अंग्रेजों ने सचमुच उनको उखाड़ने की कोशिश की थी। चुड़ैल से बचाने वाली खिड़की। दुनिया की सैर पर निकलना वाकई में कमाल का आइडिया है, लेकिन अगर आप गौर से देखें तो खुद मोहल्ले में ही आर्किटेक्चर से जुड़ी कई अजीब चीज़ें नोटिस कर पाएंगे। वर्मोंट में रहने वाले लोग दशकों से घर में कुछ अजीब सी खिड़कियां नोटिस करते आ रहे हैं और स्थानीय किस्सों की माने तो इन खिड़कियों की कहानी उनके लुक से भी ज़्यादा अजीब है। विच विंडो कही जाने वाली इन खिड़कियों को ऐसा आड़ा तिरछा इसलिए बनाया जाता था कि झाड़ू पर बैठकर उड़ने वाली चुड़ैलों के लिए खिड़की के जरिए अंदर आना असंभव हो जाए। वहीं एक दावा कहता है कि घरों में रहने वाली बुरी आत्माएं इस खिड़की के जरिए आसानी से बाहर निकल जाती हैं। झाड़ू पर बैठकर लोगों के घर में दाखिल होती चुड़ैलों की बात आज भले बेवकूफ़ी लगती हो, लेकिन सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के दौरान न्यू इंग्लैंड में आकर बसने वाले कट्टर ईसाई लोग चुड़ैलों और राक्षसों की बातों पर पक्का यकीन रखते थे। इन्हीं सब कहानियों के चलते ऐसी खिड़कियां आज न्यू इंग्लैंड की लोक कथाओं का हिस्सा बन चुकी हैं, लेकिन जादू और चमत्कार के चलते ज्यादातर दावों की तरह इसका भी सच कुछ और ही हो सकता है भैया। पहला सवाल उठता है, अगर वर्मोंट में लोग अपने घर को चुड़ैलों से बचाना चाहते हैं तो उन्होंने सिर्फ एक ही विच विंडो क्यों लगवाई, घर की सारी खिड़कियां ऐसी क्यों नहीं बनाई? उससे भी जरूरी सवाल यह है कि इस तरह की खिड़कियों की शुरुआत अमेरिका में विच हंट खत्म होने के पूरे 200 साल के बाद हुई। कहानियों की अलग बात है, असल में इन खिड़कियों के पीछे सचमुच एक लॉजिक है। वर्मोंट में स्थित ज्यादातर मकान बहुत ही पुराने हैं, जिनमें से कुछ तो 1800 के दशक के हैं। बाद में कुछ घरों को बड़ा बनाने के लिए उनमें से नए हिस्से जोड़कर बना दिए गए, पर समस्या ये थी कि नए हिस्से पुराने हिस्सों की खिड़कियां ब्लॉक कर रहे थे। इससे निपटने के लिए बिल्डर पुराने हिस्से की खिड़कियों को तिरछा करके इन दोनों बिल्डिंग्स के बीच वाली पतली जगह में फिट कर देते थे। यानी कि इन खिड़कियों के पीछे कोई काला जादू नहीं था। हाँ, इन्हें बनाने वाले बिल्डर्स की क्रिएटिविटी जरूर थी। पत्थर की नाक। बिग बेन, बकिंघम पैलेस और लाल रंग के फोन बूथ वाला शहर लंदन दुनिया के सबसे बेहतरीन और शानदार आर्किटेक्चरल नमूनों का घर है। शहर देखने में तो इतना कुछ है कि कितनी भी कोशिश कर लो कुछ ना कुछ छूट जाएगा। उदाहरण के लिए लंदन में मौजूद बिल्डिंग्स पर पत्थर की एक नाक लगी हुई है। क्यों? असल में साल संतानवे में रिक बकली नामक एक कलाकार ने अपनी नाक की पत्थर की बनी हुई पैंतीस कॉपी बनवाकर शहर की अलग अलग बिल्डिंग्स पर चिपका दिया। ऐसा करके रिक सीसीटीवी सर्विलांस के प्रति अपना विरोध जता रहे थे और नाक को ठीक कैमरा के नीचे फिट किया जा रहा था। ऐसे ज्यादातर नाकों को अधिकारियों ने जल्दी ही काट कर हटा दिया, लेकिन अब जो कुछ भी बची हुई, जिनमें सबसे मशहूर है एडमिरल्टी टावर, जहाज के उत्तरी हिस्से पर सात फीट ऊंचाई पर लगी हुई है नाक। अब तो मुझे भी लग रहा है कि बिना मतलब की जगह पर अपनी नाक कभी नहीं घुसानी चाहिए।
वीसबाडेन के मैनहोल। अजीबोगरीब आर्किटेक्चर का ये अगला नमूना भले ही देखने में जमीन के नीचे रहने वाले किसी सुपर विलन के अड्डे तक जाने का रास्ता लगता हो, पर असल में ये जर्मनी की सड़कों पर सबसे काम के फीचर्स में से एक है। जर्मनी के वीसबाडेन शहर में स्थित ये अजीब सा ढक्कन असल में एक मैन होल कवर जैसा है, जिसे खोलने पर नीचे सुरंगों तक जाने वाली एक घुमावदार सीढ़ी नजर आती है। ज्यादा लोगों को पता नहीं कि असल में वो सौ साल पुरानी साल्सबाच कनाल सीवर सिस्टम के ऊपर चल रहे हैं, जो कि इस जमीन के तेईस फीट नीचे स्थित है। वैसे तो दुनिया के ज्यादातर मैनहोल गोल होते हैं, पर इस मैनहोल का ये अजीब शेप असल में इस्तेमाल के लिहाज से ज्यादा प्रैक्टिकल है। गोल वाले मैनहोल कवर का वजन ढाई सौ पाउंड तक होता है और होल खोलने के लिए ढक्कन को पूरी तरह हटाना पड़ता है, लेकिन इस अनोखे डिजाइन के चलते भारी भरकम ढक्कन को पूरी तरह हटाए बगैर मेन होल के अंदर आसानी से दाखिल हुआ जा सकता है। जब सड़क के मेन होल जैसी मामूली सी चीज में इतना दिमाग लगाया गया है तो जाहिर है कि दुनिया के लोग जर्मन क्षमता की तारीफ तो करते ही होंगे। इनमें से आर्किटेक्चर के किस अजीबोगरीब नमूने ने आपको सबसे ज्यादा अचंभित कर दिया? क्या आपके शहर में कोई ऐसी रहस्यमय बिल्डिंग स्थित है? नीचे कमेंट बॉक्स में आकर हमें बताएं, क्या पता हम उसे अपने आने वाले किसी वीडियो में दिखा दें। देखने के लिए शुक्रिया।